दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक कहानी, ब्लिस। इस कहानी को लिखा था katherine Mansfield ने। katherine Mansfield की इसके अलावा एक स्टोरी आपने पढ़ी होगी, द कप ऑफ टी। देखिए दोस्तों, ये स्टोरी कुछ उसी टाइप की है। मैं आपको इसको ढंग से समझाने की कोशिश करूंगा। ये कहानी सिर्फ कहानी नहीं है, इसके अंदर की गहराई को समझने की कोशिश करना। कहानी है बर्था यंग नाम की एक 30 साल की औरत की। उसके एक दिन की कहानी है। उसके पूरे दिन को बताया जाता है कि उसके साथ क्या-क्या हुआ। इसका एक हस्बैंड है और इसकी एक बेटी भी है। कहानी शुरू होती है जब बर्था बहुत ही खुश है। खुश यानी कि ब्लिसफुल है। ब्लिसफुल यहाँ पर ब्लिस वर्ड से लिया गया है। बर्था एक 30 साल की लेडी है जिसकी एक बेटी है, एक हस्बैंड है। वो इतनी खुश है कि वो अपनी खुशी को संभाल तक नहीं पा रही है और किसी बच्चे की तरह बाहर घूम रही है, अपने घर से बाहर। अब ये खुश इसलिए नहीं है कि इसका एक अच्छा खासा हस्बैंड है, प्यारी सी बच्ची है, बल्कि खुश इसलिए है क्योंकि आज इसके घर में एक पार्टी है, एक डिनर पार्टी। जब ये घर लौटती है तो घर लौटकर वो डिनर पार्टी की तैयारी में लग जाती है। डिनर पार्टी के लिए ये इतनी ज़्यादा एक्साइटेड है कि इसने जो फ्रूट्स लिए हैं ना, वो भी ऐसे लिए हैं जो कमरे के कलर को मैच करें। यानी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इस पार्टी के लिए। ये हर एक चीज़ को एक आर्टिस्टिक परफेक्शन के साथ में इसने सेट किया है कमरे के अंदर। इसके बाद ये सब करने के बाद ये जाती है अपनी बेटी से मिलने के लिए। बेटी जिसको इसने उसकी नैनी को, यानी कि आया होती है घर में, उसको दे रखा है संभालने के लिए। बेसिकली इस टाइप के घरों के अंदर हमको देखने को मिलता है कि बच्चों को आया के हवाले ही कर दिया जाता है कि आप ही संभालो। कुछ टाइम के लिए ये बच्ची को अपने हाथ में ले लेती है और उसे फीड करती है। थोड़ी देर बाद में वो आया, वो नैनी वापस आती है और इससे इसकी बेटी ले जाती है और ये चली जाती है अपने लिविंग रूम में। लिविंग रूम में जाने के बाद में इसे फील होता है कि एक अजीब टाइप की खुशी इसको परेशान कर रही है, पता नहीं किस टाइप की। तभी अचानक इसके हस्बैंड का कॉल आता है और ये दोनों शाम की पार्टी की बात करते हैं। बर्था के हस्बैंड का नाम है हैरी। ये दोनों होस्ट हैं पार्टी के और इस पार्टी में जो गेस्ट आने वाले हैं उनका नाम है mister and Mrs Norman Knight. एक और गेस्ट आने वाले हैं मिस्टर एडी वॉरेन और एक और चौथी गेस्ट को बुलाया गया है जिनका नाम है मिस पर्ल फुल्टन। अब बर्था के हस्बैंड हैरी ने ये बोला बर्था को कि मैं पर्ल को इनवाइट तो कर रहा हूं, लेकिन पर्ल से एक रूखा बिहेवियर रखता हूं। कारण क्या है कि वो लड़की हैरी को बिल्कुल पसंद नहीं है। हैरी ऐसा बोलता है बर्था को, लेकिन बर्था बोलती है कि हमें पर्ल को इनवाइट करना चाहिए और पर्ल से अच्छा बिहेव भी करना चाहिए क्योंकि वो बहुत ही अच्छी लड़की है। अब हमें ये सब सुनकर ऐसा लगता है शायद बर्था को इस पर्ल में कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट है। यहाँ पे होमोसेक्सुअलिटी की बात की है दोस्तों। अब आप समझ रहे हो कि इसके मन में जो खुशी है वो किसके लिए है। ओह, तो अब ये इंतज़ार कर रही है आने वाले गेस्ट का।
जब वो मेहमानों का इंतज़ार कर रही थी तो उसने देखा उसके गार्डन में एक पियर ट्री लगा हुआ है जो बहुत ही अच्छा खिला हुआ है। और उस ट्री को देखते हुए वो बहुत ज़्यादा खुश होती है। ऐसा लग रहा था जैसे वो ट्री वो उसकी खुद की खुशी को रिफ्लेक्ट कर रहा है। लेकिन तभी अचानक उसे दिखती है एक डरावनी सी ग्रे कलर की बिल्ली। वो लॉन में घूम रही थी। उसको देखकर बर्था डर गई कि कहीं कुछ अशुभ तो नहीं होने वाला, कुछ ऐसा जो अनफॉर्चुनेट हो। एनीवेज, हम लोग उस शाम की पार्टी में चलते हैं जब सारे गेस्ट आ चुके हैं। पहले पहले हम लोग मिलते हैं मिस्टर नाइट से और उनकी वाइफ मिसेस नाइट से। फिर उसके बाद एडी वॉरेन आते हैं और उसके बाद में पर्ल, वो लड़की। अब पूरी पार्टी के अंदर सिर्फ आर्ट और लिटरेचर की बातें की गई, क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे आर्टिस्ट थे। ये एडी वॉरेन एक पोएट था, ये प्लेराइट थे। अब हमको क्या देखने को मिलता है, ये बर्था जो थी, जब पर्ल अंदर आई तो ये बहुत ही अलग टाइप से बिहेव करने लगी, बहुत अलग टाइप से पैशनेटली रिएक्ट करने लगी। जैसे ये बहुत बेताब थी इस लड़की से मिलने के लिए, पर्ल से। अब ये बात बहुत ही स्ट्रेंज थी उस जमाने में, क्योंकि उस टाइम पर होमोसेक्सुअलिटी इतना खुले रूप से बताई नहीं जाती थी सबके सामने। और बर्था खुद को इस पर्ल से सेक्सुअली अट्रैक्टेड फील कर रही थी, लेकिन किसी भी तरह से इसने खुले रूप से ये नहीं कहा कि मैं पर्ल की तरफ अट्रैक्टेड हूँ, क्योंकि मैंने आपको बताया वो ज़माना ही कुछ ऐसा था। बर्था के साथ पहली बार नहीं हो रहा था, उसने पहले भी कई सारी वुमेन जो कि बहुत अलग थी इस पर्ल की तरह, स्ट्रेंज काइंड ऑफ स्पेशलिटीज होती है ना किसी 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 वुमेन के अंदर, तो उसकी तरफ अट्रैक्टेड फील करती थी। तो ये पहली बार नहीं है इसके लिए। अब पार्टी ऐसे ही चल रही थी कि अचानक हम देखते हैं कि हैरी, जो कि बर्था का हस्बैंड है, वो पर्ल की तरफ थोड़ा सा कोल्ड बिहेवियर रखता है। पहले ही इसने कह दिया था कि पर्ल इसे पसंद नहीं है, लेकिन बर्था को ये चीज़ पसंद नहीं आई कि उसका हस्बैंड पर्ल से इस तरह का बिहेवियर कैसे रख रहा है। उसे अपने गेस्ट से अच्छे से बात करनी चाहिए। अब इस शाम की पार्टी में एक मोमेंट ऐसा भी आता है जब बर्था और पर्ल अकेले खड़े होते हैं विंडो के पास में, और ये इतना खूबसूरत सीन था दोस्तों, जब बर्था सब कुछ फील कर रही थी पर्ल के लिए, अपने मन में एक कनेक्शन फील कर रही थी, और उनके सामने, ठीक सामने वो पियर ट्री था जो बहुत खूबसूरत लग रहा था बर्था को ये पार्टी शुरू होने से पहले। पर्ल के अंदर एक अजीब आदत थी कि जैसा वो फील करती थी ना, वो एक्सप्रेस नहीं करती थी। लेकिन बर्था ऐसी नहीं थी, बर्था इससे बिल्कुल अपोजिट थी। वो हर चीज़ को जिसको वो फील करती, वो सब चीज़ों को एक्सप्रेस करती थी। और बर्था ऐसा चाहती थी कि पर्ल भी मेरी तरह सब चीज़ों को एक्सप्रेस करे। बर्था इंतज़ार कर रही थी पर्ल की तरफ से एक रिस्पॉन्स का, एक सिग्नल का, एक साइन का। अचानक से बर्था के अंदर पर्ल को लेकर सेक्सुअल डिजायर्स उठने लगे, लेकिन वो उन डिजायर्स को एक्सप्रेस नहीं कर सकती थी।
तभी अचानक उसके अंदर जो डिजायर्स आ रहे थे, उसने उन डिजायर्स को कन्वर्ट कर लिया अपने हस्बैंड की तरफ। एक ऐसा इंसान जिसे दुनिया ने उसके साथ में बांधा है। अपनी डिग्निटी को कायम रखने के लिए उसने कुछ भी नहीं बोला, क्योंकि यही एनर्जी जो इसके अंदर इस वक्त आ रही थी ना, वही एनर्जी वो चाहती थी कि जब वो अपने हस्बैंड के साथ हो तब बाहर आए। अब वक्त आ गया कि पार्टी क्लोज होने वाली थी। एक के बाद एक करके इनके गेस्ट जाने लगे। पहले मिस्टर एंड मिसेज नाइट गए, फिर उसके बाद वो पोएट एडी वॉरेन, वो भी जाने लगा। बर्था एडी को छोड़ने गई, तब एडी ने बर्था से कहा कि मेरी एक बुक है जो अंदर रह गई है। वो जाती है बुक लेने के लिए हॉल में, तो दोस्तों वो क्या देखती है, वो क्या देखती है कि उसका हस्बैंड हैरी पर्ल के साथ में खड़ा हुआ था। उन दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया था और अगले दिन मिलने की बात की थी। इसका मतलब उसके हस्बैंड का पर्ल के साथ में अफेयर चल रहा था और उन दोनों के लिप्स की मूवमेंट को देख करके इसे अंदाज़ा हो गया था they are intimate with each other. ये वो मोमेंट था जब बर्था अपने आप में टूट गई। उसके मन में जो विचार थे हैरी के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, अपनी लॉयल्टी के बारे में, सब एक साथ धराशायी हो गए। कुछ भी तो नहीं बदला था उस शाम को। वो पियर ट्री, उसकी खूबसूरती में कोई कमी नहीं आई थी। शाम वैसी की वैसी थी, सब कुछ वैसे का वैसा था, लेकिन बर्था के अंदर सब कुछ टूट चुका था। तो ये कहानी थी एक औरत की जो अपनी खुशी को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, और ये कहानी खत्म होते होते उसकी खुशी भी एकदम से खत्म हो गई। ये चीज़ बहुत ही आयरनिकल है कि हैप्पीनेस, डिज़ायर और ऐसी सारी चीज़ें जिससे एक औरत खुश होती है, वो सारी चीज़ें बर्था जैसी औरतों के लिए है ही नहीं। कहने का मतलब ये है कि जब उनके पास में ये चीज़ें आती है ना, वो होल्ड ही नहीं कर पाती। उम्मीद कर रहा हूं मैं ये कहानी आपको समझ में आई होगी और इसका इनर मीनिंग भी आपको समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।